Friends, welcome to our channel mathematics success. आज सभी को पता है कि 15 अगस्त है, आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ है। बड़े धूमधाम से पूरे देश में मनाया जा रहा है। आज हर घर तिरंगा अभियान भी चल रहा है साथ साथ, ठीक है। सभी के घर में तिरंगा ज़रूर आया होगा और सभी ने ज़रूर लगाया होगा। आप सभी लोगों को पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ, ठीक है। इसी के साथ हम अब स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। आज हम यहाँ पर बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ने वाले हैं। बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे, इन्हें क्या कहा जाता था, कौन कौन सी इनके टाइम पे संगीतियाँ हुई, ठीक है, इन सभी के बारे में जानेंगे। बौद्ध धर्म के संस्थापक थे गौतम बुद्ध। इन्हें लाइट ऑफ एशिया या एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है, ठीक है। जन्म इनका कहाँ हुआ, मृत्यु कहाँ हुई, इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई, इन सब बातों पर हम यहाँ पे चर्चा करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे इनके कुछ साइन डिसाइड किए गए हैं जन्म का, जैसे कमल और सांड, ये इनके जन्म का प्रतीक है। गृह त्याग का घोड़ा है, घोड़े से जाते हैं, आप ऐसे रिलेट कर लीजिए कि घोड़े से कहीं भी जाना होता था तो पुराने समय में घोड़े से जाया जाता था, मतलब घर से जब घर त्याग रहे हैं तो घोड़ा उसका प्रतीक चिन्ह है, ठीक है। ज्ञान पीपल बोधि वृक्ष कहा गया इसको, क्योंकि पीपल के वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान मिला था, इसीलिए उसे बोधि वृक्ष कह दिया गया, जिस वृक्ष के नीचे बुद्ध को ज्ञान मिला, ठीक है। पीपल का पेड़ था वो, ठीक है। तो ज्ञान का चिन्ह क्या हो गया, प्रतीक चिन्ह ये हो गया पीपल, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, बोधि वृक्ष भी कहते हैं। निर्वाण पद चिन्ह, ठीक है। मृत्यु स्तूप, स्तूप सुना होगा आप लोगों ने कि इसके कई सारे स्तूप बने हैं, ठीक है, सारनाथ में, और सांची का स्तूप सुना है लेकिन वो इससे रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो ये सारे स्तूप सुने होंगे, तो वो मृत्यु को प्रति, मृत्यु का प्रतीक है। निर्वाण पद चिन्ह, ठीक है, निर्वाण के प्रतीक है। अब देखो यहाँ पे गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। ये कैसे याद करना है, बात कर चुके हैं मृत्यु जन्म दोनों की। आपको लिखना है थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स से वन कम कर दिया फाइव, इतने में जन्म हुआ। मृत्यु के लिए क्या लिखना है, थ्री एज it is उतार लो, यहाँ फोर लिख दो, फोर टू जा एट लिख दो, ठीक है। ये पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व जन्म, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व मृत्यु हुई थी, ठीक है। पहला वीडियो जिसने देखा होगा उसको शायद याद भी आया होगा। गौतम बुद्ध का जन्म तो कहाँ हुआ, लुम्बिनी में हुआ। कब हुआ, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था, ठीक है। इनके पिता, इनके पिता का नाम क्या है, शुद्धोधन, जो शाक्यगढ़ के मुखिया थे, ठीक है। माता पिता याद रखने हैं नाम इनके। माता का नाम माया देवी, और उनकी मृत्यु हो जाने के बाद इनका पालन पोषण इनकी प्रजा महाप्रजापति प्रजापति गौतमी ने किया था, ठीक है। और इनकी माता का नाम माया देवी था, पिता का नाम शुद्धोधन, जो कौन थे, शुद्धोधन कौन थे, शाक्यगढ़ के मुखिया थे। बचपन का नाम इनका क्या था, सिद्धार्थ था। और आप लोगों ने पढ़ा था महावीर स्वामी के बारे में, जरा नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है आप लोगों को कि महावीर स्वामी का जन्म कब और कहाँ हुआ था, ठीक है।
बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इन गौतम बुद्ध का विवाह 16 वर्ष की आयु में यशोधरा के साथ हुआ था और इनके पुत्र का नाम राहुल था। और उधर आपने देखा था कल महावीर स्वामी की पुत्री का नाम क्या था? अनुजा प्रियदर्शनी, ठीक है। जामिल उनके हस्बैंड थे और वो पहले उनके अनुयायी बने थे महावीर स्वामी के, ठीक है। और जो पहली बौद्ध जैन भिक्षुणी बनी थी वो कौन थी? वो दधिवाहन की पुत्री चंपा थी, ठीक है। यहाँ पे देखो सिद्धार्थ जब कपिलवस्तु की सैर पर निकले तो उन्होंने चार दृश्यों को देखा। एक तो बूढ़े आदमी को देखा, दूसरे बीमार व्यक्ति को देखा, तीसरा शव देखा और चौथा सन्यासी देखा। यही जो चार चारों चीज़ें उन्होंने देखी थी, इन्हीं की वजह से उन्हें काफ़ी जो है मतलब अंदर से लगा और उसके बाद उन्होंने ये निर्णय लिया, ठीक है। उसके बाद इन्होंने तपस्या की, ज्ञान प्राप्त किया और बाद में ये बुद्ध कहलाए, ठीक है। पहले इनका नाम सिद्धार्थ था और ये राजा शुद्धोधन के यहाँ मतलब राजा शुद्धोधन के पुत्र थे, ठीक है। कहानी सुनी होगी वो एक हंस वाली, देवदत्त और सिद्धार्थ वाली आप लोगों ने, ठीक है। सांसारिक समस्याओं से व्यथित होकर सिद्धार्थ ने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया, जिसे बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है, ठीक है। इसे जो गृह त्याग की घटना है उसे क्या कहा गया? इसे महाभिनिष्क्रमण कहा गया, ये आपको याद रखना है। एक तो बूढ़ा व्यक्ति देखा, ठीक है, मान लो, ठीक है, इसको याद कैसे करेंगे? एक सन्यासी था, ठीक है, सन्यासी बूढ़ा हुआ, बूढ़ा होने के बाद बीमार भी रहने लगा, बूढ़े लोग अक्सर बीमार रहते हैं, उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई तो उसको शव देखा, ठीक है, उसका। तो एक सन्यासी था जो बूढ़ा था, बीमार था, उसको मर गया तो उसका शव इन्होंने देख लिया, ठीक है। तो ये चार दृश्य इन्होंने देखे थे, सन्यासी, बूढ़ा, शव और बीमार व्यक्ति। अब देखो गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा गया। गृह त्यागने के बाद वैशाली के आलार कलाम से सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण की इन्होंने, ठीक है। तो आलार कलाम कौन थे? सिद्धार्थ के पहले गुरु कौन थे? तो आलार कलाम थे, ठीक है। आलार कलाम के बाद सिद्धार्थ के ने राजगीर के रुद्र कराम पुत्र से शिक्षा ग्रहण की। इनको नहीं पूछा जाता है, पहले गुरु ही पूछे जाते हैं ज़्यादातर, आलार कलाम थे, ठीक है। उरुवेला में सिद्धार्थ को कौंडिन्य, वप्पा, भादिया, महानामा और अस, असागी नामक पांच साधक मिले। ये सब नहीं पूछते हैं, ठीक है। मेन चीज़ें आपको यही याद रखनी है। पीपल के वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है। और इनके पापा का नाम शुद्धोधन, माता का नाम माया देवी, पालन पोषण महा प्रजापति गौतमी ने किया, ठीक है। जन्म कहाँ हुआ था? जन्म इनका लुम्बिनी में हुआ था। और उधर आपने कल देखा था महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडल ग्राम में हुआ था, ठीक है। उनके पिता का नाम सिद्धार्थ था, ठीक है। यहाँ पे इनका नाम सिद्धार्थ है, वो भूलना नहीं, उनका अलग है, इनका अलग है। बाद में इसको पढ़ने के बाद रिलेट करना, उसके बाद सारी कन्फ्यूजन दूर होगी, ठीक है।
दोनों में बहुत कंफ्यूजन होता है। जैसे त्रिरत्न आपने कल उसमें पढ़े थे, इसमें अभी कुछ और पढ़ेंगे, ठीक है। पंच महाव्रत पढ़े थे, तो ये सब चीज़ें मतलब रिलेट करके पढ़िए तो ज़्यादा अच्छे से याद होगा। ज्ञान प्राप्ति के बाद बुद्ध बुद्ध के नाम से जाने गए, वह स्थान बोध गया कहलाया। बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया है, जिसे बौद्ध ग्रंथ में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया, ठीक है। पहला उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में दिया, और इसे क्या कहा गया? धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया। बुद्ध ने अपने उपदेश जनसाधारण की भाषा पाली में दिए हैं, ठीक है। और जो उधर थी हमारी जैन वाली वो प्राकृत में है, ठीक है। बुद्ध ने अपने उपदेश किसमें दिए हैं? तो पाली में दिए। बुद्ध ने अपने उपदेश कौशल शाली कौशाम्बी और अन्य राजाओं में दिए। बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो उपदेश दिए हैं वो कहाँ कहाँ पे दिए हैं? श्रावस्ती में दिए हैं। आपसे एक क्वेश्चन ये कॉमन पूछा जाता है कि जैन और बौद्ध दोनों धर्मों का प्रमुख तीर्थ स्थल कौन सा है, जो दोनों धर्मों का ही मेन स्थल है, ठीक है। तो कौशाम्बी है, ठीक है, उसको ध्यान रखेंगे, ये अलग से पॉइंट नोट कर लेना, ठीक है। बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए? पाली भाषा में दिए। और सबसे ज़्यादा कहाँ दिए हैं? तो वो श्रावस्ती में दिए हैं, ठीक है। और इनको ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ? पीपल के वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। बाद में ये बुद्ध कहलाए थे, और जहाँ पे ज्ञान प्राप्त हुआ उसे बोधगया कह दिया गया, और जो वृक्ष था पीपल का उसे बोधि वृक्ष कहा गया, ठीक है। कब मिला था इनको ज्ञान की प्राप्ति? तो निर्जना निरंजना नदी के किनारे वैशाख की पूर्णिमा की रात, बुद्ध पूर्णिमा मनाते हो ना, सुना होगा बुद्ध पूर्णिमा, तो ये वही पूर्णिमा है जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है। अब आगे देखते हैं, इनके प्रमुख अनुयायी शासक कौन थे? बिंबिसार, प्रसेनजित, उदयन। ये आपको याद रखना है क्योंकि ये पूछा जाता है कि बिंबिसार किस धर्म का अनुयायी था, तो आपको याद रखना है कि बिंबिसार जो है बौद्ध धर्म का अनुयायी था। बिंबिसार, प्रसेनजित, उदयन, ठीक है, इन तीनों के नाम याद कर लीजिए। एक तो बिंबिसार, दूसरा प्रसेनजित, तीसरा उदयन, ठीक है। दो तीन बार बोलना, बिंबिसार, प्रसेनजित, उदयन, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। वहाँ पे देख के खाली आपको चार ऑप्शन दिख जाए, बस वहाँ पे इतना याद आ जाए, इतना याद कर रहना चाहिए, ठीक है। बुद्ध की मृत्यु 80 वर्ष की आयु में पाँच सौ चार सौ तिरासी ईसा पूर्व कुशीनारा में देवरिया उत्तर प्रदेश में हो गई थी। बता दीजिएगा कैसे याद करना है, तो इसको तो भूलना नहीं चाहिए क्योंकि हर वीडियो में लगभग एक बार रिपीट हुआ है, ठीक है। गौतम बुद्ध को महापरिणा महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ, ठीक है, ये कब प्राप्त हुआ? तो ये कुशीनगर में, कुशीनारा में, देवरिया उत्तर प्रदेश में पड़ता है। इनको महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई जो चुंद द्वारा अर्पित भोजन करने के बाद हो गई थी, ठीक है, मृत्यु हो गई। और मृत्यु को ही क्या कहा गया? महापरिनिर्वाण कहा गया। मल्लों ने अत्यंत सम्मानपूर्वक बुद्ध का अंत्येष्टि संस्कार किया। एक अनुश्रुत के अनुसार मृत्यु के बाद बुद्ध के शरीर के अवशेषों को आठ भागों में बांटकर उन पर आठ स्तूपों का निर्माण कराया गया। ये अभी आपने देखा था स्तूप किसका प्रतीक थे, तो मृत्यु का प्रतीक थे। और इनको जो है क्या किया गया, इनके अवशेषों को आठ पार्ट में डिवाइड किया गया और हर एक स्तूप मतलब हर एक पार्ट की जगह पे एक स्तूप बनाया, ठीक है। जहाँ जैसे जहाँ पे स्तूप बनवाया वहाँ पे एक पार्ट उनका रख दिया, ठीक है। आठ स्तूप इस प्रकार से बनाए गए। बुद्ध के जन्म और मृत्यु की तिथि को चीनी परंपरा में कैंटोन अभिलेख के आधार पर निश्चित किया गया, ठीक है। एक अभिलेख मिलता है चीन में, आपको पता है कि बौद्ध धर्म ज़्यादा है, ठीक है।
तो वहाँ के अभिलेख से ये निश्चित किया गया कि कब इनका जन्म मृत्यु हुआ था। बौद्ध धर्म के बारे में हमें ज़्यादा जानकारी त्रिपिटक से मिलती है। त्रिपिटक में कौन कौन से पिटक आते हैं ये आपको याद रखना है, क्योंकि वहाँ पे पूछेगा निम्न में से कौन सा त्रिपिटक में शामिल नहीं है, तो आपको जब पिटक जो होते हैं उनको पता होगा तभी लगा पाएंगे, ठीक है। तो विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक, तीन पिटक हैं। कौन कौन से? विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और सुत्त पिटक, ठीक। तीनों पिटक जो पिटक हैं उनकी भाषा क्या है? पाली है। अभी देख चुके हैं जो गौतम बुद्ध हैं उन्होंने अपने उपदेश जो है किस भाषा में दिए हैं? तो पाली भाषा में दिए हैं। तो पिटक भी कौन सी भाषा में होंगे? पाली भाषा में ही होंगे, ठीक है। आपने उधर क्या पढ़ा था? त्रिरत्न पढ़े थे। कौन कौन से तीन रत्न? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, ठीक है। ज्ञान दर्शन आचरण, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण। अब देखो अनीश्वरवादी थे, इन्होंने आत्मा की परिकल्पना भी नहीं की परिकल्पना भी नहीं है। बौद्ध धर्म में पुनर्जन्म की मान्यता, ऐसा मानते हैं, पुनर्जन्म मानते हैं कि पुनर्जन्म होता है, लेकिन ईश्वर को नहीं मानते हैं, ठीक है। और महावीर स्वामी भी ईश्वर को नहीं मानते थे, ये समानता थी इनमें। तृष्णा को क्षीण हो जाने की अवस्था को ही बुद्ध ने निर्वाण कहा है, ठीक है। तृष्णा की क्षीण हो जाने की अवस्था को ही बुद्ध ने निर्वाण कहा है। विश्व दुखों से भरा है, दुख का कारण क्या है, ये सब इनकी पढ़े होंगे आप लोगों ने, आठ इन्होंने बताए हैं, ठीक है। दुख, विश्व दुखों से भरा हुआ है, उपनिषद बुद्ध ने उपनिषद से लिया है। अनुयायी दो भागों में बट गए, एक तो भिक्षुक, दूसरा उपासक। भिक्षुक कौन होते थे? जो बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए इन इन्होंने संन्यास ग्रहण किया और उन्हें भिक्षुक कहा गया, ठीक है। बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जिन्होंने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया उन्हें भिक्षुक कहा गया। उपासक जो वो थे जो गृह जीवन व्यतीत करते हुए भी बौद्ध धर्म अपनाए थे, ठीक है, तो उन्हें उपासक कहा गया। आपने कल देखा था कि जैन धर्म में क्या था, एक बार हम साथ साथ लेके चल रहे हैं जिससे आपको उसमें इसमें कोई कन्फ्यूज़न ना हो, और एक बार उसको पढ़ लेना तो समझ में आ जाएगा। उधर देखा था कि स्थूल क्या पढ़ा था, अकाल पढ़ा था, तो स्थूल भद्र और भद्रबाहु दो लोग थे, ठीक है, जो जैन धर्म के थे। तो भद्रबाहु अपने शिष्यों के साथ कर्नाटक चले गए थे। उसके बाद जब लौट के आए तो उनमें मतभेद हो गया और दो पार्ट में डिवाइड हो गया, एक तो श्वेतांबर, दूसरा दिगंबर। श्वेतांबर कौन थे? जो श्वेत वस्त्र धारण करते थे। दिगंबर कौन थे? दिगंबर थे हमारे जो नग्न रहते थे। आपको रिलेट कराया था, स्थूल भद्र सा से लिखते हैं तो वो श्वेत वस्त्र वाले स्थूलभद्र के साथ थे और भद्रबाहु के साथ नग्न रहने वाले दिगंबर थे, ठीक है। तो ये रिलेट करते चलना। उसमें दो ही जैन संगीतियाँ हुई थी, इसमें चार हुई थी, ठीक है। पहली वाली उधर कब हुई थी? पाटलिपुत्र में हुई थी, दूसरी वल्लभी में हुई थी, ठीक है। तो उसको देखना जाके एक बार। बौद्ध संघ में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी थी? तो बौद्ध संघ में अगर सम्मिलित होना है तो पंद्रह वर्ष थी। बौद्ध संघ में प्रविष्ट होने को क्या कहते हैं? उपसंपदा कहा जाता है। तीन रत्न इसमें हैं, ठीक है। कौन कौन से त्रिरत्न हैं? जैन धर्म के त्रिरत्न अलग, बौद्ध धर्म के अलग। बुद्ध धर्म और संघ बौद्ध धर्म के हैं। सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण, सम्यक चरित्र, ये तीनों रत्न जैन धर्म के हैं, ठीक है। कौन सी चार बौद्ध संगीतियां हैं? देखो, पहली बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, दूसरी तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, तीसरी पाँच सौ पचपन ईसा पूर्व, चौथी हुई थी पहली ईस्वी में, ठीक है, पहली शताब्दी में। तो आपको ऐसे याद रखना है ये कब कब कहाँ हुई, कौन अध्यक्ष था, कौन शासक था, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल है, एक बार में याद हो जाएगा। देखो कैसे आपको याद रखना है इनके पहले अक्षर रवपाक, आपको पूरा वर्ड याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। पहली बौद्ध संगीति वहाँ पे पूछ रहा है, आप देखिए ऑप्शन में रा से कौन सा वर्ड स्टार्ट है, ठीक है, जो स्टार्ट है वही टिक कर दो। दूसरी पूछी वा से जो स्टार्ट है उसको टिक कर दो। दो नहीं आएंगे वा से, ये कंफ्यूजन में मत रहना, सोचो दो वा से स्टार्ट हो गए तो अब क्या करेंगे, ऐसा होगा नहीं। हालांकि अगर आप याद कर सकते हो तो याद कर लो, पूरा एक बार पढ़ लोगे। राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलवन, कुंडलवन हमारा कश्मीर में पड़ता है, ठीक है, तो याद हो जाएगा। तो रवपाक आपको याद रखना है। आप ये देखो इधर वाले शासक कैसे याद करेंगे, आँख, दो वर्ड ही याद करने, फिर फिर से वही आँख, ठीक है, पहले बड़े बड़े नाम वाले फिर छोटे छोटे नाम वाले, अजातशत्रु, कालाशोक और इधर अशोक कनिष्क, ठीक है। तो आँख आँख याद रखना है और इधर रवपाक याद रखना है। आ फॉर अजातशत्रु, का फॉर कालाशोक, अशोक और कनिष्क, ठीक है। अध्यक्ष कौन रहे इसके? महाकश्यप रहे, दसावा कामी रहे, मोगली पुत्र रहे, वासुमित्र या अश्वघोष। चतुर्थ बौद्ध संगीति के बाद बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान और महायान में विभाजित हो गया, ठीक है। जब चौथी बौद्ध संगीति हो गई उसके बाद बौद्ध धर्म कितने पार्ट में डिवाइड हो गया? दो पार्टों में, एक तो हीनयान, दूसरा महायान। उधर श्वेतांबर, दिगंबर, ठीक है, इधर हीनयान महायान। चार बौद्ध संगीति हुई, कौन कौन सी? राजगृह में एक वैशाली, दूसरी पाटलिपुत्र, तीसरी और चौथी कुंडलवन में। इनके अध्यक्ष याद रखना जरूर, ठीक है, महाकश्यप, साबाकामी, मोगलीपुत्र और ये वासुमित्र और अश्वघोष, ठीक है, उपाध्यक्ष थे अश्वघोष, ठीक है। तो वासुमित्र और अश्वघोष ये याद रखेंगे जरूर, ठीक है, महाकश्यप, साबाकामी, मोगलीपुत्र, वासुमित्र, अश्वघोष। अब देखो बौद्ध धर्म में महायान संप्रदाय का आदर्श बोधिसत्व है। बोधिसत्व दूसरों के कल्याण को प्राथमिकता देते हुए अपने निर्वाण में विलंब करते हैं, मतलब अपना आ, कहते हैं कि हम मतलब दूसरों को भी ज्ञान दे लें, निर्वाण मीन्स मृत्यु वाला, ठीक है। महायान संप्रदाय के लोग क्या करते हैं? बोधिसत्व को महत्व देते हैं कि दूसरे के कल्याण को प्राथमिकता देंगे। हीनयान के लोग क्या करते हैं? आहार पद को प्राप्त करते हैं, जो व्यक्ति अपनी साधना से निर्वाण की प्राप्ति कर लेता है, मतलब तपस्या करते हुए जो है मृत्यु को प्राप्त कर लिया तो उन्हें आहार कहा गया। आपने कल देखा था कि जो जैन धर्म है उसमें जब महावीर स्वामी तपस्या करके ज्ञान की प्राप्ति करते हैं, ठीक है, तो ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे, तो उनको तीन कुछ कहा गया था। क्या कहा गया था, कुछ दिमाग में याद आ रहा है कि मतलब कुछ उपाधि दी गई थी उनको, ठीक है, मतलब कुछ जिन पढ़ा था, जिन वर्ड याद आ रहा है, विजेता जिसका अर्थ था, आहर्त पूज्य था, निर्ग्रंथ बंधनहीन था, उनको जिन अरहत और निर्ग्रंथ कहा गया था, ठीक है। तो वहीं पे ये पढ़ा था अरहत, तो ये इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है पूज्य, ठीक है। तो हीनयान का आदर्श वाक्य अरहत, अरहत पद को प्राप्त करना था, और जो अपनी साधना से निर्वाण की प्राप्त करते थे हीनयान और महायान दूसरों के, दूसरों के कल्याण को प्राथमिकता देते थे महायान, और हीनयान लोग अपने, ठीक है, अपनी साधना। हीन लोग कैसे होते हैं? हीन लोग अपना ही भला नहीं कर पाते, दूसरों को कैसे करेंगे, ठीक है। तो अपनी साधना से निर्वाण की प्राप्त करते थे। महायान महान लोग दूसरों के कल्याण को प्राथमिकता देते थे, इस टाइप से याद रखेंगे, ठीक है। धार्मिक जुलूस का प्रारंभ सबसे पहले बौद्ध धर्म के द्वारा प्रारंभ किया गया। बौद्ध धर्म का सबसे पवित्र त्यौहार कौन सा है? वैशाख पूर्णिमा है, ठीक है। बुद्ध पूर्णिमा के नाम से इसको जाना जाता है। कब? जब महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। कौन से पेड़ के नीचे और कौन सी नदी थी, जरा बताओ? निरंजना नदी और पीपल के पेड़ के नीचे, जिसे बोधि वृक्ष कहा गया। बुद्ध ने संसारिक दुखों के संबंध में चार आर्य सत्य बताए हैं। कौन कौन से? दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी, ठीक है। संसार दुखमय है, दुखों का कारण है, दुखों का निवारण संभव है, ऐसा पढ़ा होगा कभी, ठीक है। तो ये सब किसने कहा था? ये सब कहा था हमारे बुद्ध ने, ठीक है। अष्टांगिक मार्ग किसने दिए हैं, किस धर्म से रिलेटेड है, पूछा जाता है। तो अष्टांगिक मार्ग हमारे महात्मा बुद्ध ने दिए हैं, ये आठ हैं, ठीक है। सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम और सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। अब याद कैसे करेंगे, देखो, ठीक, याद कराते हैं, टेंशन नहीं लेना, याद कराएंगे। हम्म, चलो देखते हैं। पहले तो दृष्टि, ठीक है, मान लो तुम्हारी आंखें हैं, ठीक, दृष्टि देखा, ठीक है। अब सम्यक वाणी, बोला कुछ, मुंह है ये मान लो, ठीक है, यहाँ से मुंह से कुछ बोला, सम्यक दृष्टि, सम्यक वाणी, ठीक है। अब सम्यक संकल्प, वो क्या करते थे प्रेयर में, आ, क्या कहते थे उसको, अरे प्रतिज्ञा, ठीक है। तो उसमें संकल्प करते थे हाथ ऐसे करके कि ठीक, तो वही कर रहे हैं यहाँ पे संकल्प मान लो, ठीक है। तो देखा, मुंह से बोला, बोलेंगे क्या, संकल्प कुछ करना है तो बोला, ठीक है। कर्मांत, ठीक है, कर्म के अनुसार फल मिलेगा, ठीक है। आजीव, आजीवन, ठीक है, सर भाई कर्म के अनुसार ही तो पूरे जीवन भर फल मिलेगा, जैसा करोगे वैसा भरोगे, ठीक। व्यायाम, व्यायाम करा, ठीक है, स्मृति में है तभी तो बोल पा रहे हैं। समाधि, ठीक है, समाधि लगा ली, बैठ गए, देखो बैठे, हमने सम्यक दृष्टि देखा, ठीक है, समय बोला, सम्यक वाणी, ठीक है। अब क्या किया, सम्यक संकल्प किया, क्या संकल्प किया, संकल्प किया मन में, ठीक है, स्मृति और सम्यक समाधि, ठीक है। समाधि मीन्स बैठ गए तपस्या करने, स्मृति मीन्स यादें होती हैं, ठीक है, मतलब मेमोरी, ठीक, एज इट इज़ जो आपको याद होगा तभी तो आप बोल पाओगे, है ना। तो दृष्टि से देखेंगे, संकल्प से संकल्प करेंगे, वाणी वाणी होगी, स्मृति से याद आएगी तभी तो बोलेंगे, ठीक है। कर्मांत, कर्म, आजीव और व्यायाम, व्यायाम करेंगे, ठीक है। इस टाइप से रिलेट कर लीजिए, याद हो जाएगा, ठीक है। और भी जो अगर आप कुछ रिलेट कर सकते हैं तो बिल्कुल कर लीजिए, ठीक है। अब आगे देखते हैं। बुद्ध के अनुसार अष्टांगिक मार्ग का पालन करने के उपरांत मनुष्य की भव तृष्णा नष्ट हो जाती है और उसे निर्वाण की प्राप्त हो जाती है। मतलब बिल्कुल कोई टेंशन नहीं है, घर में ये हो रहा है वो हो रहा है, ठीक है, मतलब नो टेंशन, बिल्कुल बाबा जी बन गए, ठीक। <laughs> निर्वाण बौद्ध धर्म का परम लक्ष्य है, जिसका अर्थ होता है दीपक का बुझ जाना, अर्थात जन्म मरण चक्र से मुक्त हो जाना, ठीक है। अभी देखा हीनयान महायान, महायान दूसरों का कल्याण, हीनयान अपना कल्याण, ठीक है। निर्वाण प्राप्त करेंगे कैसे? तपस्या से हीनयान वाले, और दूसरों के कल्याण से कौन कौन करेगा? महायान वाले। अब बुद्ध ने निर्वाण की प्राप्ति को सरल बनाने के लिए दस सीलों पर बल दिया, ठीक। ये पूछा ना जी, याद पढ़ लो एक बार, ठीक। अहिंसा, सत्य, आस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, मद्य सेवन ना करना, असमय भोजन ना करना, सुखप्रद बिस्तर पर नहीं सोना, धन संचय ना करना, स्त्रियों से दूर रहना, नृत्य गान आदि से दूर रहना। गृहस्थों के लिए केवल पांच सील हैं और भिक्षुओं के लिए दस सील है, ठीक है। गृहस्थों के लिए ये वाले पांच सील नहीं बताए गए हैं, ठीक है। ये यहाँ से ये वाले, ये गृहस्थों के लिए नहीं है, ये ऊपर वाले जो है सब, मतलब बाकी पूरे अगर माने जाए दस तो वो भिक्षुओं के लिए हैं दस और पांच गृहस्थों के लिए, ठीक है। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। ये आपसे पूछा जाता है ब्रह्मचर्य किसने ऐड किया है, तो महावीर स्वामी ने ब्रह्मचर्य को उस वाले में उधर, ठीक है, इसमें नहीं आता ब्रह्मचर्य। जो पंच महाव्रत अगर पूछेगा तो उधर आएंगे, ठीक है, जैन धर्म में, तो उसमें सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य को जो है महावीर स्वामी ने ऐड किया था, ठीक है। इसमें बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। दस सील पूछा जाएगा तभी सील पूछ रहा है तभी आप बौद्ध धर्म में आएंगे। अगर पंच महाव्रत पूछ रहा है तो जैन धर्म में भी यही सब है, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य को किसने ऐड किया था बाद में, तो वो महावीर स्वामी ने ऐड किया था, ये पूछा जाता है, ठीक है। अब आपको इसमें दस सील हैं, पाँच किसके लिए हैं, पाँच जो है गृहस्थों के लिए हैं और दस पूरे किसके लिए हैं, भिक्षुओं के लिए, ठीक है। बुद्ध ने मध्यम मध्यम मार्ग का उपदेश दिया है। अनीश्वरवाद के संबंध में बौद्ध धर्म जैन धर्म में समानता है, ये भी आपको बताया था। जातक कथाएं प्रदर्शित करती है कि बोधिसत्व का अवतार मनुष्य रूप में हो सकता है और पशुओं के रूप में भी। जातक कथाएं देखने किससे रिलेटेड हैं, तो बौद्ध धर्म से रिलेटेड हैं। बोधिसत्व के रूप में पुनर्जन्म की दीर्घ श्रृंखला के अंतर्गत बुद्ध ने शाक्य मुनि के रूप में अपना अंतिम जन्म प्राप्त किया, किंतु इसके उपरांत मैत्रेय और अन्य अनाम बुद्ध आदि अवतरित होने होने शेष हैं। सर्वाधिक बुद्ध मूर्तियों का निर्माण गांधार शैली के अंतर्गत किया गया है, लेकिन बुद्ध की पहली मूर्ति मथुरा कला के अंतर्गत बनी थी, ठीक है। पहली मूर्ति कहाँ बनी? मथुरा कला में बनी। और सर्वाधिक मूर्तियाँ किस शैली में बनी है? तो गांधार शैली में बनी है। बस इतना ही याद रखो। भारत के उपासना की जाने वाली पहली मूर्ति कौन थी? तो जो उपासना की जाने वाली पहली मूर्ति थी वो हमारी बुद्ध की मूर्ति थी, ठीक है।
ये देखो, अब ये भारत के कुछ महत्वपूर्ण मठ हैं, आप अगर पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, ठीक है। बोधिमंडा मठ ये बोध गया बिहार में है, ये पूछे नहीं जाते हैं, ठीक है, पढ़ना चाहो अगर तो पढ़ सकते हो बिल्कुल, ठीक है। हेमिस हाई आपने सुना होगा राष्ट्रीय उद्यान, तो उससे रिलेट कर लोगे कि ये लद्दाख में ही पड़ेगा। अगर हेमिस हाई राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में है तो ये भी मठ भी वहीं होगी, ठीक है। तवांग अरुणाचल प्रदेश में है, रूम देहरादून, मिड्रालिंग, सौसुर, लाहुल स्पीति, ठीक है, टाबो तबो गांव, ये सब आप पढ़ लीजिए अगर आपको याद करना है तो कर सकते हैं, ठीक है। हमने दिखा दिया। अब आपके पूरा बौद्ध धर्म कंप्लीट होता है। इसके बाद अब जो भी टॉपिक होगा, ठीक है, वो टॉपिक पढ़ा पढ़ेंगे। साम्राज्य में आपके सल्तनत काल ये सब कुछ है, ठीक है, वो भी सब देखेंगे, आराम से पढ़ते रहिए, एक एक टॉपिक कवर हो जाएगा धीरे धीरे, तो बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। एक बार फाइनल रिवीजन बौद्ध धर्म का कर लेते हैं, हाँ, आप लोग भी कर लीजिए, ठीक है। मन में बिल्कुल मतलब शांत होकर सुन लो बस, और अगर याद है तो रिमाइंड हो रहा है तो मीन्स आपने अच्छे से सुना है, अन्यथा आपको फिर से पढ़ने की ज़रूरत है। देखो, बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध, इनको क्या कहा गया? इनको लाइट ऑफ एशिया या एशिया का प्रकाश पुंज कहा गया। जन्म इनका कहाँ होता है? लुम्बिनी में होता है, ठीक है। मृत्यु इनकी कहाँ होती है? कुशीनारा में होती है, ठीक है। कुशीनारा कहाँ पड़ता है? देवरिया यूपी में पड़ता है। पिताजी कौन है इनके? पिताजी का नाम शुद्धोधन, माता का नाम माया देवी और पालन पोषण महाप्रजापति गौतमी ने किया, ठीक है। इनके जो है पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा, पुत्री पुत्र का नाम राहुल, ठीक है। इन्होंने जब सैर पर गए ये कपिलवस्तु में तो इन्होंने क्या देखा? चार चीज़ें देखी। कौन सा? सन्यासी देखा, बूढ़ा व्यक्ति देखा, बीमार देखा और शव देखा, ठीक है। और महा जब इन्होंने गृह त्याग की किया तो उस घटना को क्या कहा गया? महाभिनिष्क्रमण कहा गया, ठीक है। और इनकी मृत्यु को क्या कहा गया? महापरिनिर्वाण कहा गया, ठीक है। पहले शिष्य, पहले गुरु कौन थे इनके? तो कौन थे? आलार कलाम इनके पहले गुरु थे। इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? तो पीपल के वृक्ष के नीचे निरंजना नदी के तट पर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है। और क्या था? इन्होंने जो उपदेश दिए हैं वो किस भाषा में दिए हैं? तो पाली भाषा में दिए हैं। और इनके तीन पिटक हैं, कौन कौन से? विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक। तीन रत्न कौन से हैं? बुद्ध, धम्म और संघ, ठीक, ये भी याद रखना है। और जो भिक्षुक थे बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए संन्यास ग्रहण करते थे उनको भिक्षुक कहा जाता था। उपासक जो गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए बौद्ध धर्म को अपनाते थे उनको उपासक कहा जाता था। बौद्ध संघ में प्रविष्ट होने को उपसंपदा कहा गया, ठीक है। चार बौद्ध संगीति हुई, रवपाक, राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलग्राम, ठीक है। शासक कौन कौन सा? अजातशत्रु, कालाशोक और अशोक और कनिष्क, ठीक है। अध्यक्ष महाकश्यप, साबाकामी, मोगलीपुत्र और वासुमित्र या अश्वघोष उस उपाध्यक्ष थे, ठीक। इन सबको याद रखना है। दो संप्रदाय में बट गया, हीनयान, महायान, ठीक है।
हीनयान क्या करते थे, मतलब हीनयान अपनी साधना से निर्वाण की प्राप्ति, और जो महायान थे वो बौद्धिस्ट उनका आदर्श वाक्य था और वो दूसरों के कल्याण को महत्वता देते थे। हीनयान का आदर्श वाक्य था आहार्थ पद, ठीक है, ये हो गया। और फिर इन्होंने चार आर्य सत्य बताए हैं, कौन कौन से, दुख, दुख समुदाय, निरोध, ये सब, ठीक है। दस सील बताए हैं, दस सील देखो, दस सीलों में जो पांच सील वो, वो गृहस्थों के लिए, दसों सील भिक्षुओं के लिए हैं। चार आर्य सत्य भी इसी में है, दस सील भी इसी से रिलेटेड हैं, और जो आपके बुद्ध पिटक हैं वो भी बौद्ध धर्म से रिलेटेड हैं। अनीश्वरवाद के संबंध में जो है बौद्ध धर्म जैन धर्म में समानता मिलती है, दोनों ही क्या करते हैं, ईश्वर को नहीं मानते हैं। जातक कथाएं किससे रिलेटेड हैं, तो वो बौद्ध धर्म से रिलेटेड हैं। बुद्ध मूर्ति, पहली मूर्ति कहाँ मिली है, मथुरा कला के अंतर्गत मिली है। और जो पहली पूजी जाने वाली मूर्ति है वो भी उपासक, पहली उपासना की जाने वाली मूर्ति वो भी बुद्ध की ही है। और सर्वाधिक मूर्तियाँ गांधार शैली में मिली हैं, निर्मित हुई हैं, ठीक है। तो ये कुछ मेन मेन पॉइंट थे, ठीक है, जो बौद्ध धर्म से रिलेटेड। शायद इससे कोई क्वेश्चन बौद्ध धर्म से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। पहले सारे टॉपिक कंप्लीट करने के बाद क्वेश्चंस करेंगे हम, और अगर आपके पास बुक वगैरह है तो आप क्वेश्चंस देख सकते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।